हेलो बच्चों, स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel BSEB Help पे। और आज हम लोग आपके टेंस को ख़त्म करने जा रहे हैं। ये टेंस की आखिरी वीडियो होगी जो future perfect continuous tense के नाम से है। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर अभी नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं अपने वीडियो। और ये रहे हमारे वीडियो की कंटेंट आज की। सबसे पहले आप शीर्षक को देख पा रहे हैं, ये है future perfect continuous tense. ठीक है, future perfect continuous tense, जिसमें कि आप इसके नाम से समझ पा रहे हैं। पहले तो फ्यूचर, फ्यूचर का अर्थ भविष्य, मतलब भविष्य में होने वाले कार्य। फिर है परफेक्ट कंटिन्यूअस। परफेक्ट कंटिन्यूअस मतलब जो कि परफेक्टली यह बताता हो कि कोई काम कंटिन्यूटी में रही है, मतलब कि भविष्य में भी होने वाले काम जो है, कुछ ऐसे काम जो भविष्य में किसी निश्चित समय तक होते रहेंगे, कुछ समय तक जारी रहेंगे, ऐसे कार्य को हम लोग जो है future perfect continuous tense के अंतर्गत रखते हैं। तो अगर हम बात करते हैं यहाँ पर uses of future perfect continuous tense की, तो सबसे पहले आप देखेंगे to describe an action that will be in progress even after a point of time in future. मतलब कि यहाँ हम बात करते हैं एक ऐसे कार्य की, एक ऐसी घटना की जो कि भविष्य में गतिशील रहेगा किसी निश्चित बिंदु के बाद भी। ठीक है, जैसे यहाँ पर भविष्य में हम जिस समय का भी जिक्र करेंगे वो आने वाला होगा, मतलब वो बीता हुआ कल का समय नहीं होगा, वो आने वाला समय होगा, फ्यूचर टाइम होगा, और उसके बाद वो काम जारी रहेगा। वो काम जो भी उस काम का जिक्र उस वाक्य में किया जा रहा होगा वो उस समय के बाद से जारी रहेगा। ठीक है, यहाँ ध्यान हम लोग रखते थे अभी तक जो हमने टेंस पढ़ा उसमें हम देखते थे कि जो भी समय होता था, जो भी कार्य होता था, वो उस समय तक जारी रहता था, जो समय उसमें व्यक्त किया जाता था, बताया जाता था, वो उस समय तक जारी रहता था। लेकिन यहाँ क्या होगा कि उस समय के बाद वो काम शुरू होगा और उसके बाद वो जारी रहेगा। ठीक है, तो इस टेंस से यह बोध होता है कि कार्य भविष्य में कुछ समय तक जारी रहेगा। ठीक है, भविष्य में कुछ समय तक, मतलब किसी समय दिया रहेगा, उसके बाद वो कार्य जारी रहेगा। ठीक है, तो कैसे वाक्य आएंगे इसमें ये देखें। जैसे वह दो घंटों से सोता रहेगा, मतलब दो घंटों से, आने वाले दो घंटों से जो है वो सोता ही रहेगा, इस तरह के वाक्य इसमें आ रहे हैं। तो he will have been sleeping for two hours. तरीका मैं इसका बताऊंगा आगे कैसे बनते हैं वाक्य। जैसे कुत्ते रात भर भौंकते रहेंगे, the dog will have been barking for the whole night. ठीक है, ध्यान देंगे इसमें फॉर के प्रयोग पर, सिंस के प्रयोग पर जो है कुछ मैं विशेष बात बताऊंगा आगे वीडियो में, तो देखते रहें वीडियो को। यहाँ पर है लड़कों, लड़के घंटों से हो हल्ला करते रहेंगे, the boys will have been making a noise in the class.
ठीक है, फॉर आवर्स इसमें छूट गया है, घंटों से है तो फॉर आवर्स भी लगेगा। और यहाँ पर वर्ग में नहीं लिखा हुआ है तो इन द क्लास लग गया है, यहाँ फॉर आवर्स होना चाहिए। इन द क्लास को आप हटाकर फॉर आवर्स लिख लेंगे, ठीक है। वे लोग वर्षों से काम को करते रहेंगे। They will have been doing work for year, they will have been doing work for year. इस तरह से आप वाक्य को बना सकते हैं। तो कैसे बनाएंगे, पहले ये पहचानेंगे कैसे इस टेंस का वाक्य है, बनाएंगे कैसे, ये सब देखते हैं। सबसे पहले ट्रांसलेशन के लिए हम बात करते हैं कि जिस हिंदी वाक्य की क्रिया के अंत में ता हुआ रहेगा, जैसे कि आप वहाँ के वाक्य ऊपर को के जो वाक्य इसमें कहीं भी ऐसा नहीं दिख रहा है कि ता हुआ रहेगा, ता रहेगा लिखा हुआ है बस, ठीक है। तो जिस हिंदी वाक्य की क्रिया के अंत में ता हुआ रहेगा, ती हुई रहेगी, ता हुआ रहूँगा, ते हुए रहेंगे इत्यादि रहे, अथवा यहाँ अथवा करके मैंने लिखा है समय सूचक शब्दों के साथ ता रहेगा, ती रहेगी, ते रहेंगे, ता रहूँगा इत्यादि रहे, ठीक है। समय सूचक, आप अब आप यहाँ देखें वाक्यों पर, यहाँ समय सूचक शब्द था ना, दो घंटे सोता रहेगा, ता रहेगा, है ना, समय सूचक शब्द है। रात भर लिखा हुआ है, समय सूचक शब्द है, ते रहेंगे। फिर घंटों से लिखा हुआ है, ते रहेंगे लिखा हुआ है, वर्षों से लिखा है, ते रहेंगे। तो समय सूचक शब्द के साथ ये ता रहेगा, ती रहेगी, रहेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। या फिर अगर समय सूचक शब्द के साथ ता हुआ रहेगा भी रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सिर्फ ता हुआ रहेगा लिखा रहेगा और समय सूचक शब्द नहीं रहेगा तभी हम इसको इसी टेंस का वाक्य मानेंगे, ठीक है। ऐसे अगर ता रहेगा, ती रहेगी तब तो वो कोई और टेंस हो जाएगा, ठीक है। अब जैसे यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ पर हम देखेंगे कि इत्यादि रहे, मतलब ये जो मैंने पहचान बताया वो सब इत्यादि रहे, तो उन वाक्यों का अनुवाद future perfect continuous tense के नियमानुसार किया जाता है, ठीक है। तो अब नियम क्या कहते हैं, तो नियम कहते हैं, स्ट्रक्चर जो कहता है वो है subject plus shall will plus have plus been plus verb I N G plus object. तो ये आप ध्यान देंगे कि सेल के साथ, सॉरी सब्जेक्ट के साथ शैल विल का प्रयोग, शैल का प्रयोग मैंने बनाया बताया हुआ है, फर्स्ट पर्सन के साथ शैल, अन्य सभी के साथ विल, और अवश्य के सेंस में ये प्रयोग पलट जाते हैं, ठीक है। तो subject plus shall will plus have plus been plus verb I N G plus object, इसके साथ समय सूचक शब्द अगर जुड़ा हो तो देखें क्या करेंगे। उपरोक्त स्ट्रक्चर में यदि समय सूचक वाक्य का प्रयोग करना हो, अगर समय सूचक वाक्य हमको बनाना हो तो हम क्या करेंगे, पीरियड ऑफ टाइम के साथ फॉर का प्रयोग और पॉइंट ऑफ टाइम के साथ फ्रॉम का प्रयोग किया जाता है। ध्यान रखेंगे इसमें सिंस का प्रयोग नहीं होता है।
Future tense में सिंस का प्रयोग नहीं होता है, ठीक है? क्योंकि हम क्या करते थे, सिंस का प्रयोग तब करते हैं जब किसी समय तक काम होता है। यहाँ उस समय से काम शुरू ही हो रहा है, यहाँ पर तक की बात नहीं हो रही है, उस समय काम शुरू ही होगा उसके बाद तक ये चलता रहेगा, ठीक है? तो इसीलिए यहाँ फ्रॉम की बात होगी, ना कि सिंस की बात होगी। तो ये चीज़ आप थोड़ा ध्यान रखेंगे। पीरियड ऑफ टाइम समझ रहे हैं? पीरियड ऑफ टाइम का अर्थ है जिसमें समय अंतराल दिया रहेगा, काम शुरू होने का समय नहीं दिया रहेगा कि कितने बजे काम शुरू हुआ है। जबकि पॉइंट ऑफ टाइम में आपको काम शुरू होने का जिक्र होता है कि इतना बजे से इतना दिन, मतलब इस दिन से इतना तारीख से इस ईस्वी से इस अवस्था से, है ना। तो ऐसे में जो है आप पॉइंट ऑफ टाइम में फ्रॉम का यूज़ करेंगे और पीरियड ऑफ टाइम में फॉर का यूज़ करेंगे। मुझे उम्मीद है ये क्लियर होगा फॉर और फ्रॉम का प्रयोग। तो चलिए अब वीडियो को आगे बढ़ते हैं। अब देखें उदाहरण को कि मेरा भाई परीक्षा की तैयारी करता हुआ रहेगा। ध्यान दीजिएगा इस वाक्य में कोई भी समय सूचक शब्द नहीं है, इसीलिए यहाँ पर ता हुआ रहेगा का प्रयोग किया गया है। My brother will have been preparing for the examination, ठीक है। फिर अगला वाक्य है, हम 2022 से देश की सेवा करते रहेंगे। तो we shall have been serving the country from 2022, है ना। We shall have been serving the country from 2022। तो इस तरह से आप वाक्य को बनाएंगे। यहाँ स्ट्रक्चर देख रहे हैं ना आप, वी के साथ शैल का प्रयोग है, फिर जैसा कि स्ट्रक्चर में कहा गया हैज़ सॉरी हैव का प्रयोग होगा, फिर बीन का प्रयोग होगा, फिर वर्ब I N G होगा, फिर ऑब्जेक्ट होगा और फिर समय सूचक शब्द अगर लास्ट में हो तो वो लगाएंगे, ठीक है। वे लोग नौ बजे से परीक्षा भवन में बैठे रहेंगे। They will have been sitting in the examination hall from nine o'clock. वह दो दिनों से बहस करता रहेगा। He will have been arguing, बहस करना का आर्ग्यू होता है, ए आर जी यू ई, तो he will have been arguing for two days, ठीक है। तो इस तरह से हम ये स्ट्रक्चर्स बनाएंगे, इस तरह के वाक्य बनाएंगे। बात करते हैं निगेटिव की, तो निगेटिव के लिए आप जानते हैं कि नॉट का प्रयोग हम हमेशा सहायक क्रिया के बाद करते हैं जब निगेटिव की बात होती है। तो उसके सम्मिलित रूप में भी हम इसका प्रयोग कर सकते हैं। जैसे कि स्ट्रक्चर आप देख पा रहे हैं, subject plus shall will plus not plus have plus been plus verb I N G plus subject, या फिर शांट और वॉन्ट का प्रयोग आप कर सकते हैं। जैसे उदाहरण के लिए, वे लोग देश की सेवा वर्षों से नहीं करते रहेंगे, ठीक है, वे लोग देश की सेवा वर्षों से नहीं करते रहेंगे। They will not have been serving the country for years, ठीक है, they will not have been serving the country for years. मैं आगामी सोमवार से आपका इंतज़ार नहीं करता रहूँगा। I shan't have been waiting for you from Monday next. I shan't have been waiting for you from Monday next. यहाँ फ्रॉम का प्रयोग किया गया, ध्यान दीजिएगा, सिंस का नहीं।
ठीक है, जो मैं बता रहा था ऊपर वही चीज़ यहाँ है। जैसे तुम 2025 ईस्वी से अपना काम नहीं करते रहोगे, you will not have been doing your work from 2025 होना चाहिए, 25 है तो 2025 लिखेंगे ना, 20 हो गया है, गलती हो गई है, सही कर लेंगे। फिर है वे एक घंटे से परीक्षा, वे एक घंटे से नहीं पढ़ता रहेगा, वह एक घंटे से नहीं पढ़ता रहेगा। He will not have been reading for an hour. इस तरह से आप वाक्य को बनाएंगे। चलिए इंट्रोगेटिव पर थोड़ा काम करें। इंट्रोगेटिव के लिए मैंने बताया है कि बस उसी स्ट्रक्चर में सहायक क्रिया को सबसे आगे लिख देना है, मतलब शैल विल को सबसे आगे लिख देना है। यहाँ आप देख रहे हैं स्ट्रक्चर है shall will plus subject plus have been plus verb I N G plus object. ठीक है, दूसरा आप देख पा रहे हैं shall will plus subject plus not, अगर नॉट का वाक्य हो तो सब्जेक्ट के बाद नॉट लगाएंगे या शैल विल के साथ लगाएंगे, तो subject plus not plus have plus been plus verb I N G plus object, या फिर शांट या won't plus subject plus have plus been plus verb I N G plus object. ठीक है, देखिए वाक्य कैसे बनेंगे इसके। तो क्या मैं 2030 ईस्वी से स्कूल में पढ़ाता रहूँगा? पढ़ाता रहूँगा या टीचिंग होना चाहिए बोल तो आज बच्चों को लगता है गलती मुझसे बहुत ज़्यादा हुई है, मैंने ध्यान नहीं दिया, थोड़ा तबीयत का बात है। Shall I have shall I have been reading, यहाँ नहीं होगा, टीचिंग होगा। Teaching in this in the school from two twenty thirty, दो हज़ार तीस है तो from twenty thirty. Shall I have been teaching in the school from twenty thirty. ठीक है, क्या वकील दो घंटों से बहस करता रहेगा? Will the lawyer have been arguing for two hours. ठीक है, will the lawyer have been arguing for two hours. क्या तुम्हारी पत्नी वर्षों से तुम्हारा इंतज़ार नहीं करती रहेगी? ये निगेटिव सेंटेंस है तो आप नॉट का प्रयोग सब्जेक्ट के बाद भी कर सकते हैं, आगे भी कर सकते हैं। तो will your wife not have been waiting for you for years. ठीक है, फिर एक, क्या तुम वर्षों से नहीं पछताते रहोगे? Will you not have been repenting for years. Repent का अर्थ होता है पछताना। Will you not have been repenting for years. फिर है क्वेश्चन फॉर्म में कि क्वेश्चन फॉर्म में सबसे पहले आप जानते हैं कि इंट्रोगेटिव वाले स्ट्रक्चर के आगे आपको क्वेश्चन वर्ड्स लगा देने हैं। तो question words plus shall will plus subject plus have been plus verb I N G plus object. फिर से question form plus shan't won't plus subject plus have been plus verb I N G plus object. मतलब निगेटिव में आप शांट वॉन्ट का प्रयोग कर सकते हैं या सब्जेक्ट के बाद नॉट लिखें। ठीक है, जैसे तुम चार दिनों से होटल में क्यों ठहरी रहोगे? यहाँ सबसे पहले प्रश्नवाचक शब्द को देखें। प्रश्नवाचक शब्द है क्यों, तो क्यों का इंग्लिश हो गया वाई, है ना। उसके बाद जो है हमको विल शैल का प्रयोग करना है सब्जेक्ट के अनुसार। सब्जेक्ट है तुम, तुम मतलब यू, यू के लिए हम लोग विल लगाते हैं। तो why will you have been staying in the hotel for four days, ठीक है, इस तरह से बनाएंगे। अगला है, वह कैसे इस काम को करने के लिए आगामी मंगलवार से कोशिश करता रहेगा। ध्यान देंगे इस वाक्य में, इस वाक्य में दो क्रियाएं हैं, एक है कोशिश करना और एक है काम करना, काम को करना, है ना। तो आपको मैंने बताया है जब दो क्रियाओं वाले वाक्य हो तो पीछे वाले क्रिया को आगे बढ़ाना है, ठीक है। तो सबसे पहले क्वेश्चन जो वर्ड है यहाँ पर कैसे, हाउ लगा दिए। उसके बाद सब्जेक्ट है वह, वह के लिए विल लगाएंगे। How will he have been, have been तक तो ठीक है। उसके बाद कोशिश करना, तो कोशिश को हम ट्राइंग लिखेंगे, ट्राइंग तो करने की, टू do this work, इस काम को, है ना, trying to do this work. और कब से है, तो आगामी मंगलवार से, फ्रॉम ट्यूसडे नेक्स्ट। एक मिनट, नेक्स्ट होना चाहिए, लास्ट नहीं होना चाहिए, नेक्स्ट होना, आगामी के लिए नेक्स्ट का यूज़ करेंगे, ठीक है। आज लगता है सच में बहुत गलतियां हुई हैं मुझसे, गलतियां सुधारेंगे आप, नेक्स्ट करेंगे यहाँ पर। फिर आप इसे चार दिनों से क्यों करते रहेंगे, why will you have been doing this for four days, ठीक है, why will you have been doing this for four days, इस तरह से आप बनाएंगे। वह चार दिनों से तुम्हारा इंतज़ार क्यों नहीं करता रहेगा, why will he not have been waiting for you for four days, why will he not have been waiting for you for four days. Structure वही है, सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड, फिर विल शैल, फिर सब्जेक्ट, फिर अगर नॉट है तो नॉट लगाएंगे, फिर have been, फिर वर्ब I N G, फिर ऑब्जेक्ट, और फिर जो समय वाला है तो वो समय वाला लगाएंगे। फिर वे 2021 ईस्वी से अपना काम कैसे नहीं करते रहेंगे, how will they not have been doing their work from 2021, ठीक है। तो इस तरह से कुछ उदाहरण हैं जो आपके वाक्य को सहज बनाने के लिए हैं। आप इस प्रकार से इस टेंस को पढ़ सकते हैं और इस तरह से टेंस आज समाप्त हो जाता है। और कल की वीडियो में कोशिश करूंगा कि आपके जो बिहार बोर्ड में टेस्ट एग्ज़ाम हुआ है आपके स्कूल का, उसका एक वीडियो लेकर आपके पास आऊं, जिससे कि आप लोगों की समस्या का समाधान हो सके कि किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं, प्रारूप क्या होता है और कैसे उसको हल करना है, ठीक है। तो मैं कोशिश करूंगा इसकी मैं एक वीडियो बनाकर लाऊं आपके लिए और तब जो है आपका समाधान हो सके। तो फ़िलहाल आप हमारे चैनल से बने रहिए, जुड़े रहिए हमारे चैनल से, वीडियोस को देखते रहिए और अपनी परीक्षा की तैयारी ढंग से करते रहिए। समय बहुत कम बचा है और जल्द ही हम इस पर वॉइस नरेशन भी शुरू करेंगे। टेंस ख़त्म हो चुका है।
तो आप लगे रहिए इस चैनल पर, अपनी तैयारी को बरकरार रखिए और तैयारी छोड़िए मत, भिड़े रहिए, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा और साथ ही साथ अगर आपको कोई दिक्कत हो, कोई डाउट हो, किसी तरह का सुझाव हो तो आप कमेंट में मुझसे बात कर सकते हैं। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, धन्यवाद।